Welcome to Indian scholarship friend. आज की इस वीडियो में हम लोग NSP scholarship पर बात करने वाले हैं। आज की वीडियो में वन से लेकर टेंथ तक के स्टूडेंट किन किन स्कॉलरशिप स्कीम में अप्लाई कर सकते हैं, तो आज की इसमें फुल डिटेल्स में यहाँ पर बात करने वाले हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स उनके पास होने चाहिए और वो किस किस स्कीम में अप्लाई कर सकते हैं। जो भी सेंट्रल सेक्टर स्कॉलरशिप में अप्लाई कर सकते हैं, यूजीसी में या फिर स्टेट स्कीम में, किस किस में अप्लाई वो लोग कर सकते हैं। वन से लेकर टेंथ तक के जितने भी स्टूडेंट होंगे वो, और वो किस में आते हैं वो भी हम लोग आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप हमारे चैनल पर नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकॉन जरूर प्रेस करिएगा। यहाँ पर हम आ चुके हैं NSP scholarship की ऑफिशियल वेबसाइट पर, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। तो यहाँ पर हम आने के बाद यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर देखिए अप्लाई करने के लिए बेसिकली आपको यहाँ पर क्लिक करना है न्यू रजिस्ट्रेशन पर। अभी ये यहाँ पर और लॉगिन, ये न्यू रजिस्ट्रेशन और लॉगिन ये पहले से थे, लेकिन अभी ये दो ऑप्शन यहाँ पर नए ओपन हो चुके आए हैं, अप्लाई फॉर फ्रेश और अप्लाई फॉर रिन्यूअल। तो अप्लाई फॉर फ्रेश पर भी क्लिक करेंगे तो आपका अप्लाई फॉर फ्रेश हो जाएगा। अगर आपको फ्रेश एक बार अप्लाई किया होगा तो फिर आपको रिन्यूअल करना पड़ेगा सेकेंड टाइम के लिए। तो इसके बाद नीचे यहाँ पर बात करते हैं। नीचे आने के बाद यहाँ पर देखिए फर्स्ट से लेकर जो टेंथ तक के स्टूडेंट होते वो आते प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम के इसमें, तो उनको अप्लाई करना है only for pre matric scholarship scheme, उनको अप्लाई करना है। यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स में जाएंगे। यहाँ पर जाने के बाद ये देखिए यहाँ पर ये पहला ही है pre matric scholarship scheme for minorities student, यानी जो माइनॉरिटी कम्युनिटी के जो स्टूडेंट रहेंगे वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, वो भी प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम वाले। प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम वन से लेकर टेंथ तक के स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। और पोस्ट मैट्रिक स्कॉलरशिप में टेंथ से ऊपर यानी इलेवन ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन बी बी टेक या फिर आप डिप्लोमा कर रहे हैं तो वो लोग अप्लाई कर सकते हैं पोस्ट मैट्रिक में, लेकिन प्री मैट्रिक में जो वन से टेंथ तक के स्टूडेंट है वही इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो आज की स्टूडेंट में वही बात करने वाला हूँ मैं। तो यहाँ पर pre matric scholarship scheme one से लेकर टेंथ तक के स्टूडेंट जो माइनॉरिटी कम्युनिटी रहेंगे तो वो अप्लाई कर सकते हैं। माइनॉरिटी कम्युनिटी कौन, दूसरे जितने भी कम्युनिटी से आपको यहाँ पर नज़र आ रहे होंगे तो वो अगर कम्युनिटी से आप बिलोंग करते हैं, आपका रीजन वो होगा तो आप अप्लाई कर सकते हैं। तो इसके बाद नीचे बात करेंगे, ये पोस्ट मैट्रिक में आपको अप्लाई नहीं करना है। तो इसके बाद यहाँ पर आने के बाद ये देखिए department of empowerment of person with disability, यहाँ पर क्लिक करेंगे। अगर आप फिजिकली हैंडीकैप होंगे फिर उसके बाद यहाँ पर फिजिकली हैंडीकैप होंगे तो यहाँ पर इसमें प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम में अप्लाई आप करेंगे, प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप में ही अप्लाई करेंगे आप अगर वन से लेकर टेंथ तक के स्टूडेंट होंगे तो। फिर उसके बाद सोशल जस्टिस एंड एम्पावरमेंट यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो पहले टॉप क्लास एजुकेशन आता है, तो इसमें तो अप्लाई आपको नहीं करना है। लेकिन आपको यहाँ पर देखिए pre matric scholarship scheme for SC student for class ninth and tenth all state, यानी ऑल स्टेट जितने भी स्टूडेंट नाइन्थ और टेंथ में है किसी भी स्टेट से होने दो तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन ओनली एससी स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं प्री मैट्रिक का मतलब होता है वन से लेकर टेंथ तक के स्टूडेंट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो नीचे आएंगे ministry of labour and employment, यहाँ पर आएंगे। यहाँ पर देखिए इसकी भी प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम होती है। यहाँ पर ये देखिए ये वाली जो प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम होती है ना, financial assistant of education for the Word for Beedi worker, sign worker, I S worker, LSDM worker, और तो ये जितने भी आपके फादर अगर फादर मदर या फिर आपके गार्जियंस इसमें होंगे, I S worker, LSDM worker, Beedi worker, sign worker, तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम में। इसके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो बनाने वाला हूँ। और मैं आपको इन्फॉर्मेशन के लिए बता दूँ कि हमारे चैनल पर अभी वीडियोज़ आने वाले जितने भी स्कीम्स रहेंगे, या चाहे वो Begum Hazrat Mahal national scholarship हो या फिर आपकी फिजिकल हैंडीकैप स्टूडेंट किस में अप्लाई करे, ईशान उदय स्कॉलरशिप स्कीम के अप्लाई किस में अप्लाई करे, बीडी वर्कर, साइन वर्कर जिनके फादर मदर गार्जियंस होंगे किस में अप्लाई करे, S C S S scholarship scheme कौन कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, और दूसरे भी जितने भी स्कॉलरशिप स्कीम आएंगे, माइनॉरिटी स्कॉलरशिप स्कीम कौन कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, तो उसके बारे में फुल डिटेल्स में यहाँ पर मैं वीडियो अभी लाने वाला हूँ। तो चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करिएगा, ताकि आप, आपको ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आपको मिलते रहे। और इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई हुई है NMMS scholarship scheme की, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, कौन कौन लोग अप्लाई कर सकते हैं, कौन कौन एलिजिबल हो सकते हैं और कभी उसकी स्टार्टिंग डेट है, तो उसको आप ज़रूर जाकर चेक कर लेना। ये देखिए यहाँ पर नीचे आएंगे, यहाँ पर आने के बाद ministry of department of school education and literacy यहाँ पर क्लिक करेंगे करेंगे ना तो यहाँ पर देखिए national means cum merit scholarship, ये जो है ना national means cum merit scholarship यानी NMMS scholarship scheme. तो NMMS scholarship scheme first से लेकर टेंथ तक के स्टूडेंट इसको अप्लाई कर सकते हैं, क्योंकि NMMS scholarship scheme basically ऐसी स्कॉलरशिप स्कीम होती है जिसमें एट में एग्जाम लिए जाते हैं, फिर उसके बाद नाइन्थ में उसका न्यू रजिस्ट्रेशन किया जाता है, टेंथ में भी फिर रिन्यूअल किया जाता है, इलेवेंथ में, ट्वेल्थ में, सब में रिन्यूअल रिन्यूअल किया जाता है। सबसे पहले एट में एग्जाम होते हैं, तो उसके ऊपर मैंने सेपरेट एक वीडियो बना दी गई है, आपको यहाँ पर आई बटन में उसका लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा। तो आप अगर वो वीडियो देखेंगे तो समझ जाएंगे कि आप उसमें एलिजिबल होते हैं नहीं होते हैं, उस सब आप समझ जाएंगे। तो उसके ऊपर मैंने पूरी डेडिकेटेड एक वीडियो बनाई हुई है। बेसिकली यहाँ पर बात करूँ NMMS scholarship scheme को, तो यहाँ पर फर्स्ट से लेकर टेंथ तक के स्टूडेंट जो भी रहेंगे वो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, वो एट, नाइन्थ और टेंथ वाले। हाँ, तो यानी और आगे बात करूँ तो यहाँ पर आएंगे स्टेट स्कीम में। स्टेट स्कीम में जितने भी स्टेट स्कीम के आपको प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम यहाँ पर नज़र आएंगी। तो यहाँ पर देखिए आसाम में हमने क्लिक किया, या आसाम में क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए pre matric scholarship scheme for SC student ninth and tenth वाले आसाम के जो भी स्टूडेंट रहेंगे ना वो इसको अप्लाई कर सकते हैं, एससी स्टूडेंट रहेंगे वो। अभी तो यहाँ पर आप देख सकते हैं क्लोज है, अप्लाई करने के लिए अभी क्लोज है, यहाँ पर ये ग्रीन हो जाएगा तब आप अप्लाई कर सकते हैं, सभी में क्लोज है। ये अभी ओपन होने वाला है फिफ्टींथ अगस्त के बाद से, ये हर टाइम ओपन होता है, सेवनटीन या फिर एटीन अगस्त के बाद ये ओपन होता है ये, तो पंद्रह अगस्त के बाद ही ये ओपन होता है, सिक्सटीन, सेवनटीन, एटीन या फिर नाइनटीन अगस्त के अप्रॉक्स टाइम पे ओपन होती है ये साइट। तो उस साइट में आप अप्लाई कर सकते हैं इस स्कॉलरशिप स्कीम को। तो जो भी अभी मैंने बात किया, तो एक मैंने बात किया यहाँ पर pre matric scholarship scheme for minorities, यानी वो माइनॉरिटी के लिए यहाँ पर आएंगे ना, तो यहाँ पर देखिए मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स में यहाँ पर प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप में अप्लाई कर सकते हैं आप अगर माइनॉरिटी स्टूडेंट होंगे तो। फिर उसके बाद NMS scholarship scheme, NMS scholarship scheme मैंने आपको बता दी, यहाँ पर department of स्कूल एजुकेशन लिटरेसी यहाँ पर आपको N M S scholarship scheme मिल जाएंगी। इसकी पूरी इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैंने एक डेडिकेटेड वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आई बटन में भी लिंक है, तो आप जहाँ कहीं क्लिक करेंगे उसके लिंक पर तो आपको वो वीडियो देख सकते हैं और उसकी इन्फॉर्मेशन आप ले सकते हैं। अगर उसमें एलिजिबल होते हैं तो उसको अप्लाई आप कर सकते हैं। जब न्यू सेशन ओपन होगा अगस्त के टाइम पे, अगस्त पंद्रह अगस्त के बाद से ओपन होगा तो आप अप्लाई उसको कर सकते हैं। और फिर बाकी के जितने भी स्टूडेंट रहेंगे जिनका स्टेट यहाँ पर आता रहेगा, यहाँ पर देखिए जिन जिन स्टूडेंट के स्टेट यहाँ पर आते रहेंगे, यहाँ पर जैसे कि आपका स्टेट इसमें आता है, इसमें इस सेक्शन में आपके जितने भी नीचे तक जितने भी स्टेट यहाँ पर आपको दिखते हैं, आसाम है, अरुणाचल प्रदेश है, अंडमान निकोबार, जितने भी चंडीगढ़ वगैरह, गोवा वगैरह, जितने भी आपको स्टेट यहाँ पर दिखते हैं, अगर उस स्टेट में आपका, अगर आप उस स्टेट से किसी भी स्टेट में बिलोंग करते रहेंगे तो आप उसके जाएंगे, बेसिकली उस स्टेट में क्लिक करेंगे। हमने आपने आसाम का दिखाया, अभी यहाँ पर गोवा ने तो चंडीगढ़ का दिखाएंगे। यहाँ पर गोवा में क्लिक करके यहाँ पर देखिए आपको जो प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम है ना वो लेनी है आपको। जैसे कि यहाँ पर देखिए लिखा आ रहा है यहाँ पर pre matric scholarship scheme for N needy S T, यानी एस टी स्टूडेंट जो है वो नाइन टेंथ के वो इसमें अप्लाई करेंगे। जिस भी स्कीम में आप, यानी जिस भी स्टेट में आप क्लिक करेंगे, जो भी अगर आपका स्टेट होगा तो स्टेट में क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर प्री मैट्रिक स्कॉलरशिप स्कीम वहाँ पर नज़र आ जाएंगी, तो उसको आप अप्लाई कर लेंगे। फिर इसके बाद अगर आप इस स्टेट में अगर आपका स्टेट नहीं आता है, यहाँ पर इन लिस्ट में आपका अगर स्टेट कहीं भी नहीं आता है, जैसे कि यहाँ पर महाराष्ट्र नहीं लिखा हुआ है कहीं भी, तो महाराष्ट्र के स्टूडेंट क्या करेंगे, या फिर किसी भी दूसरे स्टेट से आप बिलोंग करते हैं और उसका स्टेट का नाम यहाँ पर नहीं आता है, तो यहाँ पर आप सेंट्रल सेक्टर स्कॉलरशिप स्कीम में जाएंगे। ये देखिए यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप क्लिक करने के बाद इसके ऊपर सेंट्रल सेक्टर स्कॉलरशिप स्कीम के बाद क्लिक करेंगे और इसमें अप्लाई करेंगे अपने इन जो यहाँ पर ये नज़र आ रहे हैं ना, जैसे मिनिस्टर ऑफ माइनॉरिटी अफेयर्स, अगर आप माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं तो इन स्कीम में आप अप्लाई कर सकते हैं। फिर उसके बाद प्री मैट्रिक में आप अप्लाई कर सकते हैं, वन से लेकर टेंथ तक के स्टूडेंट रहेंगे तो। फिर उसके बाद department of empowerment of person with disability, यानी जो अगर अगर Physically Handicap होंगे तो इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके ऊपर पूरी डेडिकेटेड वीडियो में बनाने तक आपने भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करिएगा, ताकि मैं ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो बनाता रहूँ तो आपको नोटिफिकेशन पहले ही मिल जाए। तो कैसी लगी वीडियो हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, और आप हमारे चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करिएगा। और यहाँ पर इसकी स्टार्टिंग डेट की बात करूँ, फर्स्ट से लेकर टेंथ तक के स्टूडेंट जितने भी स्कॉलरशिप स्कीम में अप्लाई कर सकते हैं, तो उसकी स्टार्टिंग डेट अगस्त पंद्रह, फिफ्टीन अगस्त यानी पंद्रह अगस्त के बाद, पंद्रह अगस्त मनाने के बाद जैसे सोलह, सत्रह या फिर उन्नीस अगस्त को वो ओपन हो जाएंगी साइट, जिसमें आप न्यू रजिस्ट्रेशन अप्लाई कर सकते हैं। और न्यू रजिस्ट्रेशन जैसे ही ओपन होता है मैं उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनाने वाला हूँ विथ प्रूफ के साथ कि आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं उसके बारे में। तो चलिए मिलते हैं ऐसी नई वीडियो के साथ।